जय महाकाल मित्रो कैसे हैं आप सब? मुझे उमीद है आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्त होंगे, एबं मजे में होंगे दोस्तो इस मेडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूँ की S नाम वाले जातक एबं U नाम वाले जातक यदी साधी करते हैं तो आपको साधी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए दोस्तों यदी आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो आपको सुनना चाहिए लेकिन सबसे पहले क्या करना है आपको वीडियो लाइक कर देना है साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना है एबम वीडियो के नीचे में अपना नाम कमेंट कर देना है एबम वीडियो को ध्यान से सुनना है तो आईए अब वीडियो की सुरुवात करते हैं मित्रो एस नाम वाले ज्यातक एबम यू नाम वाले ज्यातक यदि किसी भी प्रकार के संबंध में आते हैं तो आप दोनों के बीच में एक शमानता बहुत जयादा होती है इस नाम के जो जातक होते हैं वो अपने अपने जीवन में एक दूसरे के विचारों को एक दूसरे के दृस्टी कोन को बहुत जयादा सम्मान, बहुत जयादा महत्तों देते हैं, एबं कभी भी अपने जीवन में एक दूसरे की बातों को काटना या एक दूसरे की बातों को अनसुना करना पसंद नहीं करते हैं, वैसे इसके अलाबा, यदि हम ऐस नामबालों की बात करें, तो एस नामबाले जो भी जातक होते हैं, उनको हमेशा अपने जीवन में किसी भी काम को करने में बहुत जयादा जल्दबाजी होती है, ये किसी भी काम को करने से पहले उसकी सकारात्मक बातें, उसकी नकारात्मक बातें इन बातों पर बिचार नहीं करते हैं, एबं इस कारन से इनको अपने जीबन में पड़ेशानी का सामना बहुत जयादा करना होता है। वैसे इसके अलाब ऐस नाम बाले जो भी जातक होते हैं वो अपने जीबन के यात्रा में अपने जीबन साथी या अपने प्रेमी प्रेमिका के प्रती बहुत जयादा इमांदार बहुत जयादा उभादार होते हैं एबम हमेशा अपने जीबन में अपने जीबन साथी का सपो उनका शमर्थन बहुत जयादा करते हैं वैसे इसके अलाबा यदि हम यू नाम बालों की बात करें तो यू नाम बाले जो भी जातक होते हैं वो बहुत जयादा महनती बहुत जयादा परिस्त्रमी होते हैं एबम हमेशा अपने जीवन में अपने जीवन साथी के बिचारों से उनके द्रिष्टी कौन से बहुत जयादा सहमत होते हैं एबम हमेशा अपने जीवन में अपने जीवन साथी का सपोर्ट उनका शमर्थन बहुत जयादा करते हैं एबम ऐसे समय में आप दोनों के बीच में जो बंधन बनता है वो बहुत जयादा रोमांचक एबम मधुर होता मित्रो एस नाम वाले जातक एबम यू नाम वाले जातक इन दोनों के बारे में इतनी बाते जानने के बाद यदि हम ये जानना चाहें कि आपको शादी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए दोस्तो आप दोनों के बीच में जो बंधन बनेगा वो बहुत जयादा मजबूत रहेगा यानी कि आपको शादी अवैस्य करनी चाहिए दोस्तो मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा साथ में एस्ट्रोफ और यू को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा एबम वीडियो के नीचे में जय हनुमान आप कमेंट अवैस्य कर दे एबम वीडियो हर जगह से यार कर दे तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्निवा